आज मैं आपके साथ प्रकाशित वाक्या में से उस जन्तु के विश्य में बात करने जा रहा हूँ जो बहुत भी शिग्र इस प्रित्वी पे प्रगट होने रहा हूँ Alleluia, thank you Jesus, thank you Lord Jesus, Alleluia अज़ धी लुड़ जस थान झान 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 झा Lord we bless your holy name Lord we bless bless your holy name Alleluia Thank you Jesus Bless your name Bless your name Lord we bless your name Lord we bless your name We bless your name Bless your name, bless your name, bless your name Alleluia Lord we bless your name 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 Amen, Hallelujah Hallelujah, praise the name of the Lord, Hallelujah Ayyid Zabuzayin Lord we bless your name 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 तेरे बुया विच्छ उनकडे साड़े पैर मैं खुश होया जदो मैंनू आख लगे मैं खुश होया जदो मैंनू आख लगे आलेलुया प्रभु की दासी सिस्ट तनूजा जी हमारे साथ है आप प्लीज प्राथना करें इस सबाती ये जैमसी की हलेलुया आलेलुया महां जी विच सामझी अनुव्यकारी परनीजव स्बरग्मेबी राच्मन हमारे स्बरगे पिता आपके लौत खुशियुमसी के नम से ये इस्वमसी के लखु की द्वारा पिता परनीजव hurts हम सब पिता आपके चर्णों में आते पिता पता, आहत्र महिमाद जलाल है को देती है पता, आप की तनना की पता, आपके उपकारों के लिए, जया के लिए। एक जाते पुटर येशुमसी को persön, धल बादे के लिए, पता, पर्मिश्वर हम आपका धनिवाद करते हैं, राजके संदर दिन के लिए, संदर समय के लिए येशि exambi मेरे पिता परमेशवर, हम आपका धनेवाश करते हैं ठीचियो पिता पिता, वो बच्चन रूपी रोटी जब हमारे बीच में तोड़ी जाती है, पिता, तो सच मुझः पिता, जब हम उसे खाएं, तो वो हमारे गूदे-खूदे को, प्रभू जी हमारे फ्राणों को परभद करने पाई, पिता, हमारे प्रभुजी इससेς पिता सच मुझे हम प्रभुजी को पुष्ट होस्ट पुष्ट हो जाये यह श्यमस्यांकी नाम से पिता आप सहता और मदद करें पूरी प्रोड़कास्ट का प्रभुजी में आप निगबानी करें मेरे पिता परमेश्वर जितने भी लोग जूँदे हैं और जो अटे सुनते हैं मेरे परमेश्वर प्रभुजी सवस्चन को गृहन करते है पिता उनकी बुद्धी खुल जाए मेरे परमेश और वो इसे ग्रेहन करने वाले नहीं परन्तू इस पर चलने वाले भी होने पाए लोड पूरी सभा को पिता परमेश और हम आपके हाथों में सौपते हैं पवितरातमा आपकी अगवाई साहता मदद को मांगते हुए आदर महीमा जलाल आपको देते हैं और इस अज़र करता ये शुनासरी के नाम के मांगते हैं आमेन आमीन आलिलूया जै मसीखी जै मसीखी आलिलूया आज मैं आपके साथ प्रकाशित वाक्या में से उस जंतू के विशे में बात करने जा रहा हूं जो बहुत ही शिग्र इस पृत्वी पर परगट होने वाला है इस पृत्वी के उपर ऐसे घटनाकरम बहुत ही जल्दी से हो रहे हैं जो इस बात के और इशारा कर रहे हैं कि पृत्वी के उपर बहुत बड़ी तब्दीलियां, चेंजिस बहुत रैपिडली आने वाली है और इस जगत में इस जगत का शाशक आने वाला है जो इस संसार पे राज्य करेगा इस जगत में सियासी उतल पुतल है economic financial उतल पुतल है political, economic, social, समाजिक उतल पुतल है पृत्वी की अलग-अलग जातियां, पृत्वी के अलग-अलग ethnic group पृत्वी के अलग-अलग धर्म के जुंद एक दूसरे के संग हम देख रहे हैं इस समय में एक दूसरे के संग वाद विवाद जगड़े और बहुत ही बैमनस्य का आकरोश, पुरोद और नफरत का महौल पृत्वी पर बढ़ता जा रहा है तो अकाश के अंदर सितारों में उतर पुतल है, सूरे की सथा पे उतर पुतल है, चांद की सथा पे उतर पूतल है, सलेशियल बॉड़ीज यह चीज की और इशारा कर रही है प्रभु का दास यहना दर्शन देखता है क्या दर्शन देखता है यहना कि एक जन्तु समुंदर के बीच में से बाहर निकल रहा है एक जन्तु मैं आपको अक्सर बताता हूँ यह जन्तु जो है यह परमेश्वर के लोगों को दंड देने के लिए सजा देने के लिए परमेश्वर के लोगों को परमेश्वर के और मोडने के लिए भेजे जाते थे प्रभू अपने बचन में कहता है 70 बार प्रभू ये बचन दोर आता है मैंने आपको कई बार बताया उत्पती से लेके मलाकी नभी की पुस्तक तक प्रभू कहता है यदी तुम मेरी आग्या नहीं मालोगे यदि तुम मेरे आग्याओं की चौकसी से पालना नहीं करोगे तो मैं तुम्हारे बीच में प्रभू कहता है तलवार भेजूँगा, फिर कहता है अकाल भेजूँगा, फिर प्रभू कहता है मरी भेजूँगा, प्लेग फिर भी अगर तुम बाजनी आए तो फिर मैं और अपने दर्शन में एक जन्तु को महा समुदर में से उठते हुए बेखता है और आगे लिखा, it had seven heads and ten horns इस जन्तु के साथ सिर है और दस सिंग है with ten crowns on its horn और इसके जो साथ सिंग है उन साथ सिंगों के उपर दस मुकट रखे हुए है and written on each head were names that blasphemed God और हर सर के उपर जो नाम लिखे हैं वो स्वर्ग के जीवित परमेश्वर यहोवा की मिंदा के नाम लिखे हैं आलिलूया तो आप पढ़ेंगे अगर आप प्रकाश्ट वाकर समझना चाहते हैं तो आपको इजिक्यल नभी की पुस्तक, जिर्मिया नभी की पुस्तक, जोएल नभी की पुस्तक, जकराया नभी की पुस्तक और अमोस नभी की पुस्तक इन्हें समझना पड़ेगा आलिलूया उत्पती की पुस्तक की और वापिस लोटना पड़ेगा ये जो entities हैं, ये supernatural entities हैं, ये natural entities नहीं हैं, ये supernatural entities हैं, हालिलुया, तो ये जो परकाशित वाक्या 13 है के पहले बचन में समंदर में से जन्तु निकल के आ रहा है, ये है anti-Christ, anti-Christ, मसी विरोधी, लेकिन जो शब्द है युनानी भाशा में, anti-Christ, उसका मतलब ये नहीं है मसी का विरोधी करने वाला, सुनिए दियान से, उसका असली मतलब है मसी के जैसा दिखाई देने वाला, जो मसी के जैसे सिवकाई करेगा, जो येश्य मसी के जैसे जूटे अभिशेक में आएगा, जो येश्य मसी की तरह अपने आपको पीश करेगा, अलिलुया और ये जो जन्तू निकल के आ रहा है ये जितने जन्तू निकले हैं कितने जन्तू हैं तीन जन्तू है दे लायन शेर जो बैबलोनियन किंडम है बेर रिच जो मीड और परिशन की किंडम है और लेपर्ड जो ग्रीक किंडम है और उसके बाद फिर बेर रिच जिसक इतनी बादशाहिया हैं, सब बादशाहियों को मिला के, जितने ये जन्तु हैं, जो बाबुल के, किंग्डम का बाबुल के रज्जे का जन्तु, जो मादी और पार्सियों के रज्जे का जन्तु, बाबुल के रज्जे का जन्तु था शेर, मादी पार्सियों के रज्जे का रिच बेर और ग्रीक किंडम का अलेक्जेंडर की गुमें वह जन्तु था लेपर्ड चीटा और रोमन किंडम का जन्तु था रिच जिसके मूह में टीन रिब्स है पस्णिया आए ये चारों को मिलाके ये जन्तु आ रहा है ये आखरी जन्तु है आलेलुईया तो दानिया की पुस्तत, उसका साथ अध्याई, हालेलुया, दानियल साथ अध्याई के पहले बच्छन से पढ़ता हूँ, earlier during the first year of King Belshazzar's reign, Belshazzar's reign in Babylonia, Daniel had a dream and saw visions as he lay on his bed, दानियल जब अपने बिस्तर पे सोया है, तो प्रमेश और दानियल को दर्शन देता है, he wrote the dream down, वो सपनों को लिखता है, this is what he saw, उसने ये देखा अपने खाब में, in my vision that night, उस दर्शन को जो रात को मैंने पाया, I, दानियल, saw a great storm churning the surface of the great sea, मैंने देखा कि एक बहुत बड़ हैं, ये है Mediterranean Sea, Mediterranean समundर के ऐसे किनारे के उपर इसराइल बसा हुआ है, अलिलुया, Mediterranean Sea के western edge पे जो है, वो है समुदर, ये देखिए, ये देखिए, ये इसराइल है, ये सारा इसराइल है, रेकरी, यह इस्राइल एदर और यह कहां बसा हुआ है यह समुंदर है इस समुंदर के उपर बहुत तेज आधी आ रही है यह दर्शन देखता है डैनियल अगर आप पढ़ेंगे सेप्ट वजिन ट्रैसलेशन सेब्ट्वर जिंट रांसलेशन कौन सीट्ट्रांसलेशन है जिससे 72 इस्रेली यहूदी विदवानों ने अरामी भाशा और इभरामी भाशा से युनारी भाशा में तरज्मा किये यह असली विदवान जो यहूदी थे उनके द्वारा किया गया काम है ग्रीक भाशा में जिसे हम Septuagint कहते हैं उसमें क्या लिखा है उसमें लिखा है चार आंधियां चली Four wind, blue violently upon the sea चार आंधियां चली उस समंदर के उपर Hallelujah और चार जंतु निकले उसमें से क्या लिखा है दानियल नभी की पुस्तक में दानियल नभी की पुस्तक का साथ अधियाए Septuagint में लिखा चार प्रचंड आंधियां चली इस समंदर के उपर Strong wind blowing from every direction Four huge beasts came out of the water Each different from the other चार जंतु निकले समंदर में से चारों एक दूसरे से अलग है जो बताता है यह जो चार बादशाईया है चार kingdom है चार सल्तनते जिन्होंने इस्रेलियों को दबाया इस्रेलियों को कुचला इस्रेलियों को मारा इस्रेलियों को लूटा इस्रेलियों को जबरन गुलाम बनाके उनसे गुलामी में काम लिया ये हैं जंतु बीस्ट क्यों क्योंकि इसराइल ने प्रभु यहवा की बात नहीं मानी इसराइल ने प्रभु यहवा के करार नामे को एहद नामे को माना नहीं इसको ना मानने की सजा है इस एहद नामे को ना मानने का दंड है आज भी है कल भी था और आने वाले कल में भी रह इसको मानने की अपरम पार बर्कते हैं, 28 सध्याय विवस्था सार पढ़िये, एक से लेके 14 तक बर्कते बर्कते हैं, 15 से लेके 68 तक लानते लानते, तो इसराइल पर ये लानते गिरी, तो ये चार जनतु निकले जिन्होंने इसराइल को दबाया, चारों एक दूसरे से अलग तो पहले क्या लिखा है, 24 बचन में, फर्स्थ बीस्थ वस लाइक इलाएन विद ईगल से लेके जो पहला जनतु है, वो शेर है, उसके जो पंख हैं, उकाब की तरह हैं, इगल की तरह हैं, लेकिन आपको मालों सेब्ट और जिन्ट में क्या लिखा है, सेब्ट दिट में ल आपको मालूं किनानी लोगों का एक देवता है, सुमुंदर के अंदर तुफान लाने वाला एक देवता है, कैयास गाड, जो याम के उपर कैयास मौन्सेटर उसे कहते हैं कनानियों का, जिसे बाइबल में लिवाया थन कहा गया है, उद्पती की पुस्तक में उसका नाब है लिवायतन उत्पती की पुस्तक पहले अध्याय के दूसरे वचन में सुमूंदर के अंदर एक जो ताकत रहती है उसने यहोवा के विरुत बलवा किया है उत्पती एक दो में यहोवा परमेशुर के विरुत पहला बलवा है उस बलवे को कैसे यहोवा परमेशुर ने कैसे लिवायतन को वो जो आतमा है बहुत बड़ा अजगर है पानियों में जिसने यहवा के विरुद बलवा किया यहवा ने कैसे उसे वश में किया और उसे हराया जिसके विशे में ये शाया नभी की पुस्तक में और अयूम नभी की पुस्तक में लिखा हुए ये पहला विद्रो है यहुवा के विरू समुंद्रों के अंदर आलिलुया तो सुनिए ध्यान से ये जो कनानियों का देवता है लिवाय थन आपको मालूं इसे कैयास ड्रेगन कहा गया है सुमेरी लोगों के कल्चर में सुमेरी लोगों की पुस्तक में ये है कयास ड्रेगन जिसका नाम है तिया मातू तिया मातू जो है वो आपसू जो देवता है उनका आपसू आपसू देवता की कॉंसर्ट है तिया मातू तियमात हीब्रु भाशा में उत्पती की पुस्तक एक देया के दो वचन में वहाँ पे लिखा गहराई के उपर यहोवा का आत्मा मंदला रहा है यहोवा का आत्मा आया और जो सुमुंदर के अंदर यहोवा के विरुद वगावत की इसने की एक तो लिवाइठन ने की जिसे तियमात लिखा गया है गहराई ने की जिसे हीब्रु भाशा का वर्ड है ताहोम जहां से यह वर्ड निकला तियमात यह देवी है गॉड़ेस लाइनस जिसने पिरमेशर के वरुद बलवा किया और आपसू की कॉंसेट है जो गहराईयों के फ्रेश पानियों की देवी है अगर आप पढ़ेंगे न अकेडियन लोगों का कल्चर अकेडियन लोग जो है उसमें ये जो आपसू है इससे अबिस कहा गया अबिस जिसे हम अथाकुंड कहते हैं अथाकुंड का राजा है यह अथाकुंड अबसू सो ग्रीक बाचा में प्लेश अफ नो नॉलेज तो जो अबिस है वहीं से वर्ड निकलता आपसू और आपसू की कौन सेट है तियमातू और अगर आप अकेडियन लोगों का कल्चर पढ़ेंगे उसमें एंकी उनका जो देवता है एंकी वो एंचांटमेंट के द्वारा जादू के द्वारा ड्रेगन है ड्रेगन हालिलूया उसको मार देता है और उसकी बॉड़ी को ले लेता है उसके शरीर को उसके शरीर में खुझ जाता है उसके शरीर को इस्तेमाल करता है तो ये तियमातू की कहानी है इनूमा इलिश एक गरंथ है इनूमा इलिश एक गरंथ है बैबलोनियन ल लोग उत्पती बताते हैं कि दुनिया की उत्पती कैसे हुई है बाइबल की उत्पती की पुस्तक को तोर मरोड के पेश किया गया है जेनसेस का फेक अकाउंट उसके अंदर बताया गया है उसमें बताया गया है फीमेल गॉड़ेस कायास मॉंस्टर जो है वो है तीया मातू आलेलुया तिया मातू जो ये क्या है पहला जो जन्तु निकल के आ रहा है और लिखा है and it was left standing with two hind feet on the ground like human being and a human mind was given to it ये इसे मानव का इस जन्तु को इंसान का मन दिया गया और ये इशारा कर रहा है बाबुल के राजा नुबूग दिनसर को जो इनसान था लेकिन परमेशुर ने उसको जानवर बना दिया साथ साल के लिए उसे दंड दिया क्योंकि उसने अहंकार किया यहुआ परमेशुर के संदु काले लुए तो सैप्टु अजिंट 300 बीसी में येश्यमसी की आमज से 300 साल पहले रचा गया 72 यहुदी स्कॉलर्स ने ग्रीस के राजा के लिए एलेक्जेंडर के बाद जो राजा हुआ उसने उन 72 यहुदी विद्वानों से बिंती की क्योंकि युनानी लोग जो थे वो अरस्तु सुकराद, प्लेटो, हेरोडितस, एरिस्तॉर्टल, सोक्रेटस, प्लेटो, हेरोडितस की बड़े-बड़े गरंत पढ़ते थे और वो बुद्धि की कोज में थे, ज्यान की कोज में थे, और वो युधियों का धर्म दर्शन पढ़ना चाहते थे, इसलिए सेप्टु अजिन्ट की क्यों गये है। आलेलुया जो मैसरेटिक टेक्स्ट है एक सेप्ट वाजिन टेक्स्ट है वो एक्स्प्लेइन करता है यह सारी एंटिटीज जो बाइबल के अंदर है यह अन्य जाती के देवी देवता बाइबल बहुत से कल्चर के संग बहुत से संस्कृतियों के संग बहुत से देशों के सं इनाना एक देवी है जो शेर पे बैठी हुई है ये पहला उस जन्तु क्यों इशारा करता है इनाना दूसरे धर्म के कल्चर के अंदर उस देवी के विशे में लिखा हुआ है तो इसके पांच वचन को आपके लिए पढ़ता हूँ पांच तो दूसरा जन्तु कौन है ये शेर दूसरा जन्तु है रिच बैर इसके मूँ में तीन पसलिया है और तीन पसलिया इस से बोलके कह रही है बहुत सारा मास खा तो कुछ लोगों की अटकल है कि ये बेर जो है रिच जो है शायद रूस है क्योंकि रूस का नैशनल सिंबल राश्ट्रिये जो जानवर है वो है बेर अर्थात रिच और अभी हम देख रहे हैं कि रूस युक्रेइन के अंदर एक वर्ड वार को भुरू कर रहा है थी रूस है और बैट गाय एक विलन का रूप इक्तियार कर रहा है आप अगर गूगल सर्ट करें या अधिन करें तो मेरियन विजिन के विशे में जो 1713 में फातिमा का विजिन था फातिमा रोमन कैफलिक चर्च ने एक पड़ा दर्शन देखा एक लेडी फातिमा देखाई थी अकाश के अंदर और उसके द्वारा एक बढ़ा रिवाइवल आया रोमन कैफलिक चर्च के अंदर और उसका कनेक्शन सोवियत यूनियन के संग भी था जो इंचन्ट सोवियत यूनियन जो टूट गया और यू एस एस आर बाद में रशा बन गया हम इजिकेल नभी की पुस्तक के 38 सद्धाय में गोग मेगोग और रोश और तूबल की जो बातें पढ़ते हैं तो कुछ बाइबल के विद्वानों ने गोग मगोग जो है इसे रोश को रूस और मिशिक को मासको और तूबल को तूबलिस्क ये जो रूस के शहर है ये बताया लेकिन कहानी ऐसी नहीं है जैसा ये कहा गया त इरान जब रशा में रेवलूशन आया तो इंग्लेंड और अमेरिका इसके वरूद में थे अभी भी आप देखते हैं वो इंचन ट्राइवलरी चल रही है तो इजिकियल 38-49 को आप ध्यान से पढ़िए गया जिसके अंदर गोग मगोग की लड़ाई के विशे में बताया जिसके जिए जिए जो उत्तर की और से आरी है नॉट की और से और नॉट जु है हीबरु में वर्ड है अलशपौन ये नॉट जो है जिए झारफिकल नॉट नॉट नहीए आपको मालूं लुसीफर ने क्या कहा उसने कहा मैं उत्तर की दिशा में तारू के उपर चूँगा North वो जगा है जहांपे यहोवा प्रमेशर राजाओं का राजा अप्रभू का प्रभू स्रश्टी का रचिता स्वामी अपने महिमा से भरे सिहासन में विराज मान गए North की तरफ उत्तर की तरफ उस उत्तर की दिशा में यहोवा के सिहासन कि उपर अपना सिहासन बनाना चाहता था लूसीफर और उसी नौर्थ दिशा से ये सैनाय आ रही है ये नौर्थ जिग्राफिकल नौर्थ नहीं है ये जो कौमे है ये पृत्री की कौमे तो है ही लेकिन इनके पीशे शैतानी शक्तियां खड़ी है रुएं खड़ी है एंटि है इसके पूमे पसलियां और इसे कहा गया है और बहुत सी पसलियों को ख़ा हालिलूया तो दस सर्थ ये सूपर नैच्रल है शारीरिक नहीं है ये हालिलूया तो ये जो तिया मार्थ और लिवाइट है ये प्राइमोडियल एंटिटीज हैं शक्तियां दानियल को और परका सीवर दस सिंह और साथ सिर पें तस मुकत अर्ठात एक सिर पें शाइव चार मुकत है तो नैंक व्चन देना चाहता हूं आपको मेरी संग पड़ें जल्दी सी परकाशीतवक्षे 17 अध्याए और उसका 12 तेरा बच्छन परकाशीतवक्षे 17 का 12 सुने His 10 horns are 10 kings. 10 जो सिंग हैं, 10 राजे हैं Who have not yet risen to power जिनको अभी शक्ति नहीं मिली है जिनको अभी राजय नहीं मिला एक घंटे के लिए उनको राज्या मिलेगा वो जन्तु के साथ एक घंटे के लिए राज्या करेंगे तो इसका मतलब ये दस राज्या अभी प्रगट नहीं हुए है ये आने वाले समय में प्रगट होंगे तो जैसे बहुत सारे बाइबल विद्वान ये अनुमान लगाते थे कि दस रोमी जो राजा हुए है टैन रोमन एम्परर शायद ये हैं वो दस राजा या दस मुस्लिम खैलिफेट आटमन एम्पाइर के बाद जो बीजन टाइन एम्पाइर के बाद आटमन एम्पाइर और दस इसलामिक खैलिफेट हुए है शायद ये वो राजा है ये नहीं है भाई और बैनों इनको अभी राज्या करने के लिए मिला नहीं है और ये जो राज्या करेंगे एक तुसरे के बाद राज्या नहीं करेंगे ये एक साथ 10 के 10 राज्या करेंगे और इन्हे एंटि क्राइस के संग राज्या करने के लिए मौका मिलेगा एक गिन्टे के लिए ये फ्यूचर है भविश्या है आलेलूया और इनका एक ही मकसद है बीस्ट को, जन्तू को तैयार करना, वो जन्तू जो समंदर में से निकलके आ रहा है, हालेलुया, दानियल साथ के छे में, जब ये जन्तू बाहर आता है, तो उसके सर पे ये दस सिंग अलडी है, जैसे वो आएगा, दस सिंग होंगे उसके सर के उपर, साथ सिरों के उपर दस मुकट होंगे उसके already तो ये राजा अभी प्रगट नहीं हुआ कुछ कहते हैं ये इसलाम है कुछ कहते हैं ये रोमन कैथलिक चेर्च है तो अभी ये प्रगट नहीं हुए ये प्रगट होंगे और दानियल साथ की साथ में क्या लिखा है इन दस सिंगों के बीच में एक चोटा सिंग निकल के आता है जो एंटी क्राइस्ट है और वो क्या करता है तीन सिंगों को उखाड देता है और साथ सिंग रह जाते हैं और उनके बीच में से वो खड़ा होता है और फिर भी को दस कैसे होते हैं शायद वो तीन को फिर स्टाबलिश करता है तो परकाशित वाक्या तेरा अध्याई के दो वचन को आपके लिए पढ़ता हूं यहां पे लिखा है तेरा के दो में एंड इस बीस्ट लुक्ट लाइक लेपर्ड यह जो समुंदर से निकला जंतु कैसा है च अधिकार भी देता है यह चीता भालू और रिच तीनों का मिलाव है चीता भालू रिच तो जो एलक्जेंडर का राज्या है सिकंदर महान का वो है भाईयो एलेक्जेंडर का जो राज्य था वो था लैपड की तरह हालिलूया परशिय का जो राज्य था वो था रिच्च की तरह वेर की तरह अभी मैं आपको वचन देना चाहता हूं मेरे समग पड़े बड़ा एक अधुद वचन है मीका नभी की पुस्तक मीका नभी की पुस्तक जोना मीका नहूम अबकुक मीका पांच धै और उसके पांच वचन से पढ़ता हूं आपके लिए मीका पांच ये पांच वचन से and he will be the source of our peace when the Assyrian invade our land and break through our defenses we will appoint seven rulers to watch over us eight princes to lead us they will rule Assyria with drawn sword and enter the gates of the land of Nimrod they will rescue us from the Assyrian when they pour over the border to invade our land Assyrian कौन है ये निमरोद अब यहां पे मीका नभी की पुस्तक में निमरोद का जिकर क्यों हो रहा है निमरोद तो उत्पुती की पुस्तक में मर गया है निमरोद ही एंटिक्राइस्ट है निमरोद के आत्मा में वापिस लोटेगा वो जन्तु अलेलुया Assyria Assyrian अलेलुया शैतान अपना सिहासन जन्तु को देता है अलेलुया और शैतान का सिहासन कहां पे है कहां बाइबल में शैतान के सिहासन का जिकर हुआ है उत्पती की पुस्तक में सौरी उत्पती नहीं प्रकाशित वाक्या में प्रकाशित वाक्या के अंदर चलिए अलेलुया प्रकाशित वाक्या में शैतान के सिहासन का जिकर हुआ है और आपका मालूँ शेतान के सिहासन के विशे में कौन बताता है स्वैम प्रभू येश्व मसीद काते पढ़िए आप परकाशित वाक्या दो अध्याए उसका बारा बचल परगमम की कलीशिया के नाम जो चित्खी प्रभू भेजते हैं उसमें क्या कहते है प्रभू क्या कहते है उसका तेरा बचल परकाशित वाक्या दोगर तेरा इसमें का सिहासन कहां पर येश्व मसी जब ये चित्खी लिखवा है परगमम में ये शेतान का सिहासन है तू मेरे लिए वफदार रहा है पर वो कहता है तेरे शेर में शेतान का सिहासन है यहां पर शेतान का जो सिहासन है आपको मज़ों को क्या था वो जूस देवता का मंदिर था बहुत बड़ा मंदिर जिसकी सेट्रो सीडियां से ऐसे चड़के जूस देवता को मथा टेकने लोग जाते थे यह जो जूस का मंदिर था यह बैल गॉड है बैल गॉड यह स्टार्म गॉड है तुफान का देवता है हालिलूया और यह है शेतान शेतान का यहां सिहासन है और आपको मालूं यह जो परगमम में शेतान का सिहासन था इस पूरे सिहासन को उठाके हिटलर लेके गया कहां पे? हिटली में हिटलर सॉरी हिटली हिटली में नहीं जर्मनी में जर्मनी में हिटलर इसे जर्मनी में लेके गया और इस सिहासन को उसमें इस्टाबिश किया ये शैतान का सिहासन आलिलुया तो प्रभू बताता है ये सिहासन तहां था तर्की में था परकाशित वाक्या में परदमम की कलीसिया है तर्की में तो एक और बचन देता हूं आपको परकाशित वाक्या 17 दे आए उसका नौ बचन से पड़ें अब क्या बताता है साथ जो सिर है इस जंतु के वो कैपिटल है कैपिटल जहां पर ये औरत राज करती है कौन है ये औरत ये बेश्या है सैवन हैड साथ सिर साथ पहाड है साथ पहाडों के एक शहर वसा है इटली में इटली वैटेकन सिटी साथ पहाडों पे वसा हूए नगर है तो ये साथ जो पहाड हैं, ये साथ राज्य हैं, साथ किंडम हैं, इसमें साथ किंग रूर करते हैं, हालिलुया, तो ये जो राज्य हैं साथ, ये एक ही बार राज्य नहीं कर रहे हैं, ये एक राज्य कर रहा है तो दूसरा तो तीसरा तो चोथा, कंजेक्टिबली नहीं कर हालिलुलिया इसमें से पांच चले गए हैं है कि समय जब यहुना यह पत्री लिखता और यहुना के समय छठा exist कर रहा था सातमा था छेमा था लेकिन सातमा आने वाला था तो जो छेमा ये रज्य है, ये कौन है, ये है रोम का रज्य है, और सात्मा जो आने वाला है, वो है भाई और भेनों, दानियल जो दर्शन देखता है, अब इस मूर्ती का, इस मूर्ती के जो पाउं है, वो लोहे और मिट्टी के मिले हुए है, हाइपरिड किंडम है, उसके पाऊं पे वो चटान तकराती है जिसका नाम है येशु मसी जो साथ, जो आखरी राट notor já आने वाला है ये राजा इंटिकराइस्द। इसके संग युद्ध है येश्व मसी का जूते मसी के संग पर्मेश्वर का मसी येश्व नासनी युद्ध करेगा और उसे परास्त करेग हालेडूया तो बाबल पर्शिया ग्रीस रोम बाबल पर्शिया ग्रीस और रोम इन सब ने परमेशर के लोगों को सखाया है परमेशर के लोगों को गुलाम बनाया परमेशर के लोगों को मारा है हालेडूया सब ने सब ने तो दो और कौन से ये चार हो गए और छे तक दर्शन देखा उसने किसने योना ने सातमा आने वाला वो कह रहा है उसने बोला पांचमा आके चला गया छठा अभी है सातमा अभी आने वाला है तो चार राज्या को हो गए बैबिलॉन, दूसरा परश्या, तीसरा युनान, चौथा रोम इन्होंने परमेशुर के लोगों को मारे ये चार जन्तु है और दो इससे पहले के कौन से है, सुनिए दियान से सबसे पहला राज्या देश जिसने यहोवा परमेशुर की प्रजा इसराइल को सकाया दुख दिया, गुलाम बनाया, दास बनाके इन्हें देश में रखा, वो है मिसर, इजिप्ट अलिलुया, और दूसरा राज्या जिसने यहोवा के लोगों को सकाया और गुलाम बनाके ले गया वो है असीरिया अशूर अशूर दस गोत्रों को गुलाम बना के ले गया और उन्हें दुख दिया तो मिसर अशूर मिसर अशूर बैबलॉन पर्शा ग्रीस रोम यह शे राज्या हो गए अलिलुया तो और किस राज्या ने परवु के लोगों के सठाया इंशे के लवा वो है भीजन्टाइन अंपाइर भाई और बेनों जब अ मुह पज़ा कर लिया मुस्लिम लोगोश्ति है विजन्टाइन अंपाइर पे और मुस्लिम खलीफे बन गया कॉंस्टेंट टिनापोल टर्की के अंदर इसलाम का अड़ा बन गया आॉटमन एम्पायर जो है विजन्टाइन एम्पायर के उपर कबजा करने वाली इसलामी शक्ती जिसका नाम था आॉटमन एम्पायर हालिलुया वो आॉटमन एम्पायर साथमी एम्पायर है जिसने प्रमिशर के लोगों को दुख दिया है आॉटमन एम्पायर जो मसलिम खालीफेट था उसने ना केवल यहूदियों को दुख दिया और परसी क्यूट किया बलकि मिसीयों को भी किया ये राज्या आने वाला है जो परकाशित वाक्या सत्रह दिया कि दसवतिन में लिखा है क्या लिखा है पाइव किंग्स हैव अलड़ी पॉलन पांच राजा गिर गए है छठा राजा राज्या करता है सातमा अभी आने वाला है जिस में से चोटा सिंग निकल के आ रहा है आलिलूया और ये थोड़े समय राज्या करेगा अब ये थोड़ा समय कितना है हमें मालूम नहीं अयूब 24 के 24 में पढ़े और आप पढ़े भजन साहिता ये थोड़े समय के लिए थोड़ा समय है हजाई नभी की कुछतक में प्रवज को हिलाऊंगा हज्याई नभी के समय कहा ये बात इसे लगवाई 26 साल हो गए अभी ये बविश्यवानी पूरी नहीं हुई 26 साल हो गए तो हमें नहीं मालूब ये कितना समय है आलिलूया तो सुनियेगा ध्यान से क्रमेशल के कलाम को आलिलूया साथ एमपाया आलिलूया और इसका ग्यारा वचल जो मैंने अभी पढ़ा परकाशित वाक्या 17 का 11 दा स्कारलेट बीस्ट डैट वज अलाई एंड तैन गाइड इस दी एट ये है आटमा राजा ये साथमे में से निकल के आ रहा है आलिलूया और परकाशित वाक्या 13 का 3 जो मैंने आपके लिए शुरू में उपर था इसके उपर मैं मुझे लगता है 10 सेशन करने पढ़ेंगे तो भी शायद इनी कला समझ ना पाएं इस स्टडी को हम केंटीनू करेंगे इविनिंग के समय हम परकाशित वाक्या को पर मेडिकेट किया करेंगे तो परकाश्ट वाक्या तेरा कतीम एड़ शौ देट वन हैड अफ़ बीस्ट सीम्ड वूंड़ बियॉंड रिकवरी बट अ पेटल वूंड वुजी उसका सिर्फ उचल दिया गया लेकिन वो सिर्फ चंगा हो गया तो यह जो आटमन खैलिफे है तर्की में इसे रिवाइद करने की कोशिश की जा रही है तुरकिस्तान में तर्की में आटमन अम्पायर को दुबारा से बनाए जाने की कोशिश की जा रही है हालेडुनिया हमारी आखों के आगे बहुत सी बाते घट रही है जो यह बता रही है कि प्रभु जल्दी आ रहा है और येश्य मसी की दुलन को तैयार हो जाना चाहिए क्योंकि वो आएगा और देर नहीं करेगा जितनी कुवारियां तैयार होंगी जिनकी मशाले जल्दी और कुप्लियों में पेल होगा वो उन सब को लेके चला जाएगा आलेलुया प्रभु जी मैं प्राठना करता हूँ विपिन शर्मा के लिए और डेजी वियस के लिए आपका लव इन पे चिड़ता हूँ हरदीप मसी उनकी मदर के लिए चंदर मोहन के लिए सुरेश कुमार के लिए गीता मसी के लिए अनिका रानी के लिए विशाल चीड़ा के लिए प्रभु जी मैं प्राठना करता हूँ भाई अलमास राज के लिए जो जेमनी से हैं उनके परिवार घराने के लिए गुर्दीप, गुर्परीत कौर के लिए शीपा नाहर के लिए गुरवंदर कॉर के लिए राना अनिल के लिए प्रभुजी सीमा सिंग के लिए सैम लखोतरा के लिए प्राठना करता हूँ प्रभु हैपी जाकू के लिए और प्रभु मैं प्राठना करता हूँ महीर जी के लिए हरजीत सिंग रिंका के लिए मिनु वर्मा के लिए रेनु के लिए प्रभु जी प्राटना करता हूँ मैं प्रभु शुरेशकुमार को आशीशित करें मैं प्राटना करता हूँ एशु के नाम एद्धीप मसी केलिए प्राटना करता हूँ लेट्स गो हैवन, मिनिस्ट्री के लिए प्राथना करता हूँ, विशे कॉल के लिए प्राथना करता हूँ, अमर भाठिया को आपके लिए प्राथना करता हूँ, परवेज मसी के लिए प्राथना करता हूँ, तुरुजा सेट के लिए प्राथना करता हूँ, बिनाया के लिए प्राटना करता हूं phenomenal प्रभू हालिलुएया ललिक महरा भोख़ाए के लिए एंसनी बत्रा के लिए प्राटना करता हूं बत्राटना करता हूं इंसफ यहोरा के लिए प्राटना करता हूं эфф study had Pnelement अपनी बरकत के साहे के नीचे रखिए रखिए खुदा आवा येश्य मसी आपके जलाली नाम में इस परात्रा को हम माँते हैं आमीन आमीन जाय येश्य मसी